Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे chapter number two Indian geography में ज्योग्राफी क्लास नाइन्थ का जो सीरीज चल रही है चैप्टर वन वहाँ पर कंप्लीट हो गया है। सो, ये है चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। मतलब इंडिया जो कंट्री है उसके फिजिकल फीचर देखे जाएंगे, आखिर मतलब उसकी यूनिक वेज क्या है, आखिर उसमें डिफरेंसेस क्या है बाकी अदर कंट्रीज में। सो इंडिया के जो नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पर आइस ज़्यादा होती है, वेस्ट पार्ट हो गया वहाँ पर indian geography मतलब इंडिया डेजर्ट है, डेजर्ट है मतलब रेगिस्तान हो गया। वहाँ पर इंडिया में कोस्टल सिटीज़ भी है, प्लस रे, रेन भी ज़्यादा होती है, बारिश भी ज़्यादा होती है। सो इसी चीज़ में इंडिया को डिवाइड किया गया है। सो इसी सो इस चीज़ के बारे में जानेंगे। देन इसमें माउंटेन्स और रिवर्स के बारे में देखेंगे। देन वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट, मतलब वेस्टर्न साइड वाला जो एरिया है उसको वेस्टर्न घाट बोलते हैं। देन ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट वाला जो एरिया है उसको ईस्टर्न घाट बोलते हैं। सो इसके बारे में पूरा डिटेल से इसमें देखेंगे और बहुत ही ईजी वे में देखेंगे ताकि जो NCERT है वो अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। सो ये है chapter number two physical features of India, India के फिजिकल फीचर जो जियोलॉजी। सो अगर आपने UPSC Library को फॉलो नहीं किया तो आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं और आप UPSC Library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So physical features of India, तो इंडिया, सो इंडिया के जो काफ़ी जो फिजिकल जो वेरिएशन है वो काफ़ी फिजिकल वेरिएशन है, काफ़ी ज़्यादा है। तो इस बिकॉज इंडिया में बर्फ़ भी देखने को मिलेगा, इसमें रेगिस्तान भी है, मतलब डेजर्ट वाला एरिया भी है, रेन भी ज़्यादा पड़ती है, मतलब एक तरफ एक तरफ डेजर्ट है तो दूसरी तरफ रेन, रेन होती है, मतलब ये है कि एकदम अपोजिट होता है। तो एक तरफ आइस भी है तो दूसरी तरफ एकदम सूखा भी हो जाता है। सो ये है कि यूनिक, काफ़ी तरह यूनिक वे भी है। माउंटेन्स होती हैं तो किसी तरह एकदम प्लेन है पूरा, एक तरफ जहाँ रेन्स मतलब जहाँ रिवर्स हैं तो दूसरी तरफ रिवर्स ऐसी हैं कि वो वैसी हैं कि सब जहाँ जब बारिश होगी तभी उसमें पानी ज़्यादा होगा। सो ये एकदम यूनिक वेज दे रखा है। कोस्टल सिटीज़ भी हैं तो कहीं कहीं बीच में एकदम लैंडलॉक टाइप भी है। सो इसमें बोला है कि so geologically peninsula plateau constitute one of the ancient landmass. जो इंडिया का जो लैंडमास है वो काफ़ी एंशिएंट एंशिएंट के वेज में देखा वो काफ़ी ज़्यादा पुराना है। जो अर्थ के सरफेस से, उस अर्थ का जो सरफेस है उसके कंपेरिजन में देखा जाए वो काफ़ी पुराना है, वन ऑफ द ओल्डेस्ट या एंशिएंट बोला जाएगा। So it was suppose to be one of the most stable and block, मतलब उसको एक मोस्ट स्टेबल और ब्लॉक की तरह सपोज, सपोज किया जाता है, मतलब है वो स्टेबल है, मतलब वन ऑफ द मोस्ट। एंड जो हिमालय, जो the Himalaya the northern plains are the most recent landform. जो इंडिया में जो लैंड हिमालय जो नॉर्दर्न प्लेन्स है वो काफ़ी रिसेंट लैंड फॉर्म, मतलब वह काफ़ी मतलब बाकी अदर इंडिया के बाकी अदर माउंटेन्स या रीजन देखा जाए, उसके कंपेयर में देखा किया जाए बाकी अदर माउंटेन्स में इंडिया में, तो हिमालय वाला जो रीजन है वो काफ़ी, उसकी एज बाकी अर्थ से काफ़ी कम है, ये इसमें बताया गया है। सो, इसके बारे में बोला है कि from the point of view of geology, मतलब जियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से Himalayan mountains form unstable zone, मतलब जियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हिमालय जो माउंटेन्स हैं वो फॉर्म हुई है अनस्टेबल जोन की वजह से। So the whole mountain system Himalaya represent very youthful topography. तो पूरी पूरी जो हिमा जो पूरा का पूरा जो हिमालय है वो एक यूथफुल टोपोग्राफी को रिप्रेजेंट करता है विद द हाई पीक, मतलब विद द हाई पीक मतलब मतलब पीक्स माउंटेन काफ़ी ज़्यादा है, with deep deep valley also, deep valley consisted, मतलब वहाँ पर डीप वैली भी कंसिस्ट मतलब एग्जिस्ट करती है। And fast flowing river also exist in this area, मतलब फास्ट फ्लोइंग रिवर मतलब जो तेज़ी से बहने वाली जो रिवर है वो भी एग्जिस्ट करती हैं उस एरिया में, हिमालय वाले एरिया में। देन इसके बाद northern plains are form from the alluvial deposit, जो नदर्न प्लेन्स हैं वहाँ पर जो वो एलुवियल डिपॉजिट फॉर्म होते हैं। देन इसके बाद द, द पेनिनसुलर प्लेटू जो आगे नीचे आता है, अगर आप साउथ में चलते जाओगे तो peninsular compose of igneous metagraph, तो पेनिनसुलर प्लेटू आ जाता है। तो वो किस चीज़ से फॉर्म हुआ, वो igneous rock then metamorphic rock है, उन सबसे मिलके ये प्लेटू पेनिनसुलर प्लेटू फॉर्म हुआ है। Then gently rising hills and wide valley also exist in this area. वहाँ पर भी जो हिल है माउंटेन, वहाँ पर ये एरिया मतलब हिल और ये बाकी चीज़ें वहाँ पर भी एक्सेस एग्जिस्ट करती है, वहाँ पर ये चीज़ देखने को आपको मिलेगी। देन जो देन इसके बाद जो मेजर फिजियोग्राफी हो गया, इसको इंडिया का डिवाइड किया जाए तो वो छः पार्ट में इसको डिवाइड किया गया। पहला हो गया हिमालयन माउंटेन वाला, then second one is northern plains, third one is peninsula plateau, fourth one is Indian desert, fifth is coastal plain and six is island area. So और अच्छी तरीके से देखा है तो इन इंडिया में सब तरह की चीज़ें, सब तरह का मतलब सारी जगह का लैंड मास है। मतलब इंडिया में माउंटेन्स भी हैं तो प्लेन्स भी हैं। अगर पेनिनसुलर प्लेटो जहाँ सूखा रहता है तो इंडियन डेजर्ट भी है, तो इंडियन डेजर्ट के बाद वहाँ पर रेन एरिया भी है, देन कोस्टल प्लेन भी हो गया, देन आइलैंड कंट्री भी, मतलब इसको बोला जा बोला जा सकता है बिकॉज इंडिया ऑल्सो मैनी मतलब काफ़ी बड़े लार्ज नंबर में आइलैंड कंसिस्ट अपने अंदर मतलब कंसिस्ट करता है। लाइक लक्षद्वीप वाला हो गया, then Andaman and Nicobar island हो गया, तो ये काफ़ी बड़ा एक लैंड मास मतलब आइलैंड लैंड मास अपने अंदर समा समा हुआ है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन ये है इंडिया का मैप, तो इसमें आप थोड़ा आपको थोड़ा क्लियर पता चल जाएगा। मैं इस, इस मैप में आपकी लोकेशन थोड़ा क्लियर हो जाएगी। सो इंडिया को जैसे ये है डायरेक्शन याद कर लो, north south east west. So इसके हिसाब से मैं बताऊंगा। सो इंडिया के नॉर्थ में हो गया हिमालय वाला, इंडिया के वेस्ट में हो गया ग्रेट इंडियन डेजर्ट मतलब रेगिस्तान वाला, और इंडिया के ईस्ट में हो गया नॉर्थ ईस्ट वाला स्टेट जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, यहाँ पर भी माउंटेन्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर भी हिमालय का कुछ पार्ट है जिसको पूर्वांचल के नाम से बोला जाता है। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इंडिया के साउथ में हो गया coastal cities plus Deccan plateau, ये जिसको पेनिनसुलर प्लेटो बोला जाता है, तो इस चीज़ को याद रखना। So north south east west के फॉर्म में मैंने आपको बता दिया है। देन जो प्लेन एरिया हो गया, प्लेन हो गया नॉर्थ वाला एरिया कोई यहाँ पर ये वाला हो गया जो हिमालय के फुटहिल्स में जो होता है, फुटहिल मतलब हिमालय से जब आप साउथ में जाओगे तो हिमालय का जो नीचे वाला एरिया है उसको बोला जाता है फुट हिल्स। तो हिमालय का जो नीचे वाला एरिया को ही नदर्न प्लेन बोला, मतलब प्लेन एरिया बोला जाता है। सो इस चीज़ को याद रखना। Deccan plateau, this is Deccan plateau. And and there is a Lakshadweep island, मतलब जहाँ आइलैंड के बारे में बात चल रही थी। सो ये लक्षद्वीप यहाँ पर आइलैंड्स मतलब आइलैंड्स हैं जिसको लक्षद्वीप बोला गया है। And this is a Andaman and Nicobar island, ये आइलैंड है। सो इस चीज़ को याद रखना। And there is a Bay of Bengal, मतलब इंडिया के ईस्ट में Bay of Bengal and India के वेस्ट में अरेबियन सी। सो ये लोकेशन है, आप ढंग से ये माना, इससे मोटा मोटा आपको आइडिया लग जाए कि इंडिया के चारों तरफ क्या क्या है। सो फर्स्ट जो हम इसको रीड करेंगे वो है हिमालय माउंटेन्स। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसे डायरेक्टली हर साल एवरी ईयर एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली में। सो हिमालय जियोलॉजी जियोलॉजिकली देखा जाए तो काफ़ी young and structurally fold mountain से बना हुआ और जो इंडिया के नदर्न बॉर्डर को ओवर मतलब बनता है, ओवर मतलब इंडिया के नदर्न में भी पड़ता है। Then these mountain is run in west east direction, मतलब वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन। तो मैंने आपको बताया था direction north south east west, मतलब ये आप ये बोला कि वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में। सो ये जो हिमालय है वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन चलता है, मतलब इधर चलता है, ऐसे फॉल है। इस पिक में आप देखोगे सो इसमें जो ये है तो ये है ये हिमालय है, तो ये पूरा वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में यहाँ तो मतलब यहाँ से ये ऐसे जा रहा है, तो इस चीज़ को इसमें बताने की कोशिश की गई है। सो वेस्ट ईस्ट डायरेक्शन में है। Then Himalaya represent the loftiest and one of the most rugged mountain, मतलब इसमें जो हिमालय है काफ़ी लॉफ्टेस्ट भी है और काफ़ी ज़्यादा रग्ड माउंटेन भी है, लाइक माउंट एवरेस्ट हो गया, वो काफ़ी मतलब सबसे ज़्यादा ऊंची माउंटेन्स वहाँ पर है, तो वन ऑफ द रग्ड होगी जो वर्ल्ड में संबंध। और ये एज ए बैरियर की तरह भी काम करता है इंडिया के लिए, जिसको ठंडी हवा वहाँ पर रोक जा, जाने से पहुँचाता है, मतलब रोकता है, पहुँचाता नहीं है, रोकता है। इसी वजह से वो इस चीज़ को उसको एज ए बैरियर भी बोला गया है। और स्ट्रेटेजिकली भी काफ़ी अच्छा, बिकॉज काफ़ी कम करने इसको क्रॉस नहीं कर पाती, मतलब कमी कर, कर कुछ ही हैं। इंडियन आर्मी काफ़ी कैपेबल है इस एरिया में सर्वाइव करने के लिए, बाकी अदर कंट्रीज़ में इतना कैपेबिलिटी नहीं है।
Then they form an arc, मतलब एक आर्क एरिया की तरह है जो कवर कर रहा है distance like twenty four hundred kilometre. इसकी टोटल डिस्टेंस है twenty four hundred kilometre. And इसकी जो विड्थ है वो काफ़ी वेरीज करती है। लाइक कश्मीर में इसकी विड्थ होगी फोर हंड्रेड किलोमीटर के आसपास, बट यही विड्थ अरुणाचल प्रदेश में काफ़ी कम हो जाती है, लाइक वन फिफ्टी किलोमीटर के आसपास इसकी विड्थ हो जाती है अरुणाचल प्रदेश में। मतलब जब हम इंडिया के ईस्ट में जाएंगे तो इंडिया के जब हम ईस्ट में जाएंगे तो ये विड्थ वन फिफ्टी किलोमीटर रह जाती है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक्चर में आपको मालूम पड़ जाएगा। सो ये है इंडिया का जो जम्मू कश्मीर वाला इलाका है, तो यहाँ पे इसकी विड्थ है फोर हंड्रेड फिफ्टी के अराउंड है। बट जब यही हिमालय हम नॉर्थ इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में चले जाएंगे तो इसकी विड्थ हो जाती है अराउंड वन फिफ्टी, वन फिफ्टी किलोमीटर के अराउंड। सो इस चीज़ को आप याद रखना, ये मेजर डिफरेंस है, ये डायरेक्ट पूछ लिया जाता। और ये इंडिया के वेस्ट और वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रहा है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। सो इसके अलावा जो एल्टीट्यूड में वेरिएशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा है in eastern half than the those western half है। तो ईस्टर्न हाफ में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन है। Himalaya consist of three parallel range, मतलब हिमालय तीन रेंज को पहले में एडजस्ट करता है लॉन्गिट्यूड एंड एक्सटेंट में। E number of valleys and lie between the, मतलब काफ़ी सारी वैलीज हैं वो इस रेंज में काफ़ी सारी वैलीज एग्जिस्ट करती हैं। सो इसमें से एक पहली जो होगी नदर्न मोस्ट, मतलब जो, जो काफ़ी नॉर्थ नॉर्थ में है, इसको हम बोलते हैं ग्रेट हिमालय या Himadri, also is called inner Himalayas. ये इसके सारे नाम हैं, इस चीज़ को आप याद रखना। Then इसके बाद it is the most continuous range, मतलब इसमें बोला है कि काफ़ी मतलब कंटिन्यू है, बीच में ब्रेक नहीं है। तो बोला है कि it is the most continuous range of the lowest peak with an average height. इसकी जो एवरेज हाइट है सिक्स थाउजेंड मीटर्स है, मतलब ऑलमोस्ट सिक्स किलोमीटर के आसपास इसकी हाइट बोला गया है। और it it contain all prominent Himalaya peak. So मतलब जितने भी प्रोमिनेंट पीक्स हैं हिमालय की वो इस ग्रेट हिमालयाज में एग्जिस्ट करती हैं या लोकेट करती हैं। Then इसके बाद the fold of the great Himalayas are asymmetrical in nature. ये असिमेट्रिकल नेचर मतलब कंटिन्यूस हैं। Then the core of this great great part of Himalaya is compose of granite. मतलब जो इसको जो फॉर्मेशन जो हुई है वो ग्रेनाइट की रॉक की वजह से फॉर्मेशन हुई है, तो इसमें कंपोज भी सब चीज़ें करती हैं। ऑल्सो इट इज़ पेरिनियल, मतलब पेरिनियल सदा, मतलब इट इज़ पेरिनियली, मतलब पेरिनियल मतलब जो स्नो पड़ती है वो साल भर रहती है, साल भर पड़ती रहती है। And a number of glacier descend in the from this range, मतलब काफ़ी सारे ग्लेशियर इस रेंज में पाएंगे, मतलब इस लोकेशन में आपको काफ़ी सारे ग्लेशियर देखने को मिलेंगे। सो, इसके अलावा the range lying the range lying to south of the Himadri form the most rugged mountain system known as Himachal Pradesh. Himachal मतलब हिमाचल प्रदेश नहीं, हिमाचल जिसको बोलता है। सो इसके बाद में जो रेंज आती है जो हिमाद्री में, इसकी साउथ हिमाद्री, हिमाद्री जो साउथ में है उस रेंज को क्या बोलते हैं, हिमाचल या लेसर हिमालय। वो ग्रेटर हिमालय थी, ये लेसर हिमालय। सो इस चीज़ को, ये डिफरेंस आप याद रखना। जो हिमाद्री के साउथ में है, मतलब उसके साउथ में उसको बोले हिमाचल बोलेंगे या लेसर हिमालय। सो इस सॉरी सो इस रेंज की जो वेरिएशन है, एल्टीट्यूड वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा मतलब है इसका भी, लाइक थर्टी सेवन हंड्रेड से लेके फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर्स के अराउंड इसका वेरिएशन है। एंड इसकी जो विड्थ है वो फिफ्टी हंड्रेड, फिफ्टी किलोमीटर के अराउंड है इसकी विड्थ। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद इसमें मोस्ट फेमस काफ़ी ज़्यादा आते हैं, लाइक इसमें रेंज ज़्यादा है, लाइक पीर पंजाल रेंज हो गया, इसमें कैसे एडजस्ट करते हैं, देन धौलाधार रेंज हो गया, देन महाभारत हो गया, महाभारत रेंज हो गया। तो ये सारी रेंज इस लेसर हिमालय में एडजस्ट करती हैं। देन इसके बाद दिस रेंज कंसिस्ट ऑफ, और इस रेंज में काफ़ी सारे वैलीज में लाइक कांगड़ा वैली हो गया, कुल्लू वैली हो गया जो हिमाचल प्रदेश में है, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट वैलीज हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। So this region is known as hill. So इसी वैली की वजह से ये काफ़ी मोस्ट फेमस हिल स्टेशन बन जाता है। Also the outer most range of Himalaya is called Shivalik, मतलब आउटर रेंज मतलब ग्रेट लेसर, देन इसके बाद जो रेंज आती है उसको बोलते हैं शिवालिक रेंज, तो इसका नाम है शिवालिक रेंज। तो इस चीज़ को याद रखना, great lesser than Shivalik, G L S, ऐसे याद रख लेना, याद करने के लिए G L S. Shivalik they extend over the one ten to, मतलब इसका जो एक्सटेंड है, इसकी जो विड्थ है दस से लेकर पचास के बीच, पचास किलोमीटर के बीच में है। और इसका जो एल्टीट्यूड है वो बाकी इधर से कम है, मतलब हाइट में सबसे ज़्यादा है, बीच में थोड़ा कम, और लास्ट में जो साउथ में जाते जाओगे थोड़ा और उससे भी कम, तो नौ सौ मीटर से लेकर ग्यारह सौ मीटर के बीच में इसकी एल्टीट्यूड दे रखा है। एल्टीट्यूड मतलब हाइट, मतलब वैसे भी ज़मीन से लेकर पूरी जो हाइट है उसको एल्टीट्यूड भी बोला जाता है। सो, इसमें अपने आपको थोड़ा क्लियर पता चलेगा, यहाँ पर ग्रेट हिमालय, यहाँ पर लेसर हिमालय और यहाँ पर शिवालिक रेंज, तो ये याद रखना जी एल एस। देन यहाँ पर काराकोरम रेंज दे रखी है, देन यहाँ पर लद्दाख, फिर जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार रेंज, और यहीं पर ही काफ़ी सारे वैलीज़ हैं जो इसी वजह से इसको काफ़ी फेमस हिल स्टेशन बनाते हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then Shivalik range also exist in there. तो यहाँ पर जैसे जाओ जाओगे तो यहाँ पे जो विड्थ है वो काफ़ी कम होती जाएगी, तो शिवालिक में जो इसकी विड्थ है वो ऑलमोस्ट टेन से फिफ्टी किलोमीटर की, मतलब टेन से फिफ्टी किलोमीटर के बीच में इसकी विड्थ है, तो इस चीज़ को याद रखना। और और इस इमेज में और देखो अरावली हिल्स यहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं, अजंता वाली हिल्स भी यहाँ पे Mahadev, Kaimur, Maikal and Rajmahal hills also exist in there, not Himalaya but Himalaya के साउथ में जाओगे वहाँ पर। देन हिमालय यहाँ भी एग्जिस्ट करता है नॉर्थ ईस्ट में, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में, तो वहाँ पर ही कुछ हिल्स भी हैं या कुछ वैसी हैं। देन गारो, खासी, जयंता, ये तीन इनको तो आप रट लेना तो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। देन मिशमी हिल हो गया, देन पटकई बम हो गया, देन मीज़ो हिल हो गया। और इस पूरी, इस पूरे रीजन को जो हिमालय पड़ेगा उसको बोलते हैं पूर्वांचल हिमालय। चीज़ को आप याद रखना, यहाँ से एक एकदम शार्प बैंड होता है, तो इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसके बाद these range are composed of unconsolidated sediments, मतलब यहाँ पे जो अनकॉन्सोलिडेटेड सेडिमेंट्स है वो कंपोज होते हैं ब्रॉट डाउन द रिवर्स। तो इनसे की वजह से रिवर्स यहाँ से निकलती हैं, ओरिजिनेट होती है from the main Himalaya range located farther north. So यहाँ से काफ़ी सारी रिवर ओरिजिनेट होते हैं। So these valley are covered with the thick gravel and alluvium, मतलब इनसे थिक ग्रेवल की वजह से, मतलब थिक ग्रेवल से वो कवर होती है ये वैलीज। देन इसके बाद जो लॉन्गिट्यूडनल वैली है like between lesser Himalaya and Shivalik range. So जो वैलीज हैं, जो, जो मतलब जो लेसर और शिवालिक के रेंज में जो वैलीज हैं जो लोकेट हो रही हैं उनको क्या बोलते हैं, दून्स। और सो इन दून्स में काफ़ी सारे एग्जाम्पल लाइक देहरादून हो गया, कोतली दून हो गया, देन पातली दून है, ये सब इनके एग्जाम एग्जाम्पल हैं। तो ये बोला है सो लेसर हिमालय और शिवालिक के बीच में जो दून्स हैं उनको दून मतलब इन दोनों के बीच में जो एरिया है उनको दून्स बोलते हैं। तो और मैं जो एग्जाम्पल दिए हैं तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद beside this longitudinal division Himalaya also divided on the basis of division west to east, मतलब इस लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन के बाद हिमालय को कुछ लोकल लैंग्वेज में या वेस्ट टू ईस्ट के बेसिस में भी डिवाइड किया गया। लाइक इसमें एक एग्जाम्पल दे रखा है, जो हिमालय जो पार्ट कुछ हिमालय का जो पार्ट है जब वो इंडस और सतलुज के बीच में आता है तो उसको ट्रेडिशनली क्या बोलते हैं, पंजा हिमालय। तो ये ईस्ट, सो जो इंडस और जो सतलुज रिवर है तो उन दोनों के बीच में जो हिमालय का जो पार्ट है उसको पंजा हिमालय बोला है। बट इट ऑल्सो नोज है उसका कुछ उस लोकल या रीजनल नेम भी है, लाइक कश्मीर हिमालय बोल दे या हिमाचल हिमालय उसको और नाम रख दिया, जो कि वेस्ट से ईस्ट की तरफ है रेस्पेक्टली। सो इसमें बताया गया कि उसके लोकल भी कुछ नेम्स हैं, ये इसमें बताया, तो इस चीज़ को आप थोड़ा याद रख लेना। देन इसके बाद part of the Himalaya lie between Sutlej and Kali river, मतलब कुछ हिमालय का पार्ट सतलुज रिवर और काली रिवर के बीच में अभी है जिसको कुमाऊं हिमालय बोलता है, और ये मोस्टली मेनली उत्तराखंड के रीजन में काफ़ी ज़्यादा है। सो देन इसके बाद काली और तीस्ता रिवर के बीच में भी कुछ हिमालय है, उसको नेपाल हिमालय बोला गया, और जो कुछ पार्ट है तीस्ता और दिहांग रिवर के बीच में जिसको असम हिमालय बोला गया। तो इसके ये लोकल नेम हो गए, अलग-अलग रीजन के अलग-अलग रीजन पर ये उसके नाम डिपेंड है। सो इस चीज़ को याद, so there are region name also in this broad category. So इनके बताया कि अलग अलग रीजन उनके काफ़ी ज़्यादा नाम है हिमालय के। देन इसके बाद beyond the Dihang gorge the Himalaya bend sharply south, मतलब मैंने बोला जैसे यहाँ पे एकदम शार्पली बेंड होता है हिमालय, तो ये बताया गया कि शार्पली बेंड होता है साउथ की तरफ। Then spread along the eastern boundary of the Himalaya. So और वो जो हिमालय है वो बाउंड ईस्टर्न इंडिया जो इंडिया की जो ईस्ट बाउंड्री है उसकी, उसके अलोंग ही वो चल स्प्रेड होता गया। तो उसी एरिया को या उस रीजन में जो, जो हिमालय है उसको क्या बोलते हैं, पूर्वांचल, जो मैंने उस इमेज में बताया। तो उस, उस हिमालय को बोलते हैं पूर्वांचल हिमालय या ईस्टर्न हिल माउंटेन। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद These hills are running through the north east state are mostly compose strong sandstone. So वहाँ के जो माउंटेन है वो एकदम सैंडस्टोन से मिलकर कंपोज हुई हैं, विच आर सेडिमेंट्री रॉक, जो कि सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। सो इस चीज़ को याद रखें, ये डिफरेंस है, ये डायरेक्टली लाइंस पूछी जाती हैं। Then cover with these dense forest, वहाँ पर डेंस फॉरेस्ट पाया जाता है या मिल, मतलब वहाँ पर डेंस फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेगा। देन इसके बाद they most run as a parallel range, मतलब पैरेलल रेंज में काफ़ी चलती हैं। लाइक कुछ फेमस वहाँ पर हैं काफ़ी रीजन है, लाइक पटकई हिल हो गया, पटकई हिल हो गया, देन नागा हिल्स हो गया, मणिपुर हिल्स हो गया, मीजो हिल्स हो गया। सो ये पूर्वांचल हिमालय जो है वहाँ पर ही काफ़ी, वहाँ पर ये आपको देखने को मिलेगी। देन इस, इसमें आपको पता चल जाएगा। सो ये हिमालय, ये नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है इंडिया का, तो इसको नॉर्थ ईस्ट में है। ये नमचा बर्मा, इस, इसमें कंफ्यूजन है ना, ये नमचा बर्मा ये चाइना की टेरिटरीज में, टेरिटरीज में, तो इस चीज़ को याद रखना। सो ये अरुणाचल प्रदेश वाला हो गया। सो ये पूर्वांचल वाला, ये पूर्वांचल हिमालय हो गया, जैसे देखा पूर्वांचल, तो यहाँ पर ही Patkai Bum, Naga hills and Mizo hills यहाँ पर यहाँ, यहाँ और यहाँ पर ही गारो खासी जयंतिया हिल्स है। सो इसको याद रखना, यहाँ से ही ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो होती है। यहाँ पर ही काफ़ी सारे डाफला हिल्स हो गया, अरुणाचल प्रदेश में हो गया, तो अलग अलग तरह के। यहाँ पर वेस्ट बंगाल है, देन यहाँ पर सांगपो ही, मतलब ये ब्रह्मपुत्रा का ही नाम है जो चाइना में इसको बोलते हैं सांगपो, इसको अब याद रखना। देन इसके बाद हिमालय वाला क्लियर हो जाता है। तो हिमालय के बाद आता है नदर्न प्लेन। सो मतलब नदर्न प्लेन है, जो नदर्न प्लेन है वो हिमालय के फुट हिल्स, फुट हिल्स में ही है। तो हिमालय का जो साउथ वाला पार्ट है जिसको फुट हिल्स बोलते हैं, तो वहाँ पर ये पाया गया मिलेगा। So northern plains has been form interplay of the three major river system, मतलब नदर्न प्लेन तो तीन रिवर मेजर रिवर हैं उनसे मिलकर बना। लाइक पहली कौन सी होगी, इंडस हो गई, दूसरी गंगा हो गई, तीसरी ब्रह्मपुत्र हो गई। तो ये याद रखना, तीन रिवर जो रिवर है उनका जो रिवर सिस्टम वहाँ से उनसे मिलकर ये नदर्न प्लेन बना, फॉर्म हुआ है। देन इसके बाद सॉरी हाँ इसके बाद this plain is form alluvial soil, और ये अलूवियल सॉइल से फॉर्म होता है। Also the deposition of alluvial is vast basin, वो काफ़ी बड़े ज़्यादा लास्ट वास्ट निवेशन है इनका, बिकॉज तीनों रिवर का जब मिलाएंगे तो काफ़ी बड़ा बेसिन हो जाएगा। और ये फोर्ट हिल्स और हिमालय, हिमालय के फोर्ट हिल्स में जो मैंने पहले ही बता दिया था, इसका एरिया लगभग सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर का है। सो इस चीज़ को अब याद रखना। Then the plain being about the twenty four hundred kilometre long, जो चौबीस सौ किलोमीटर तक ये लंबा है, इस चीज़ को अब याद रखना। और दो सौ चालीस से लेकर दो तीन सौ बीस किलोमीटर ये चौड़ा है, ब्रॉड है। Is a densely populated area because जहाँ पर काफ़ी सारी रिवर पाई जाती है, इसी चीज़ की वजह से वहाँ का एरिया भी काफ़ी फर्टाइल एरिया भी, तो वो जो खेती करने के लिए अच्छा है, तो इस वजह से वो वहाँ पर फिजियोग्राफी काफ़ी पॉपुलेटेड फिजियोग्राफी है। With a rich soil cover combined with adequate water supply, वहाँ पर वाटर सप्लाई, वाटर सप्लाई भी काफ़ी अच्छी है और सॉइल, सॉइल भी काफ़ी रिच है। तो वहाँ पर ये सारी फेवरेबल और जो फेवरेबल क्लाइमेट है वो काफ़ी अच्छा है। इन सब कंडीशन की वजह से वहाँ का एरिया काफ़ी पॉपुलेटेड है। देन इसके बाद The northern plain is broadly divided into three section, तो उसको तीन सेक्शन में डिवाइड कर गया है। Like the western part of the northern, मतलब नदर्न प्लेन्स का जो वेस्टर्न, वेस्टर्न पार्ट है उसको पंजाब प्लेन्स में बोला गया, और जो Indus form by the Indus and tributaries वाला पार्ट है उसको पाकिस्तान में वो काफ़ी ज़्यादा लाई करता है। जो इंडस और जो उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं वो काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान वाले एरिया में लाई करते हैं। और इंडस में जो ट्रिब्यूटरीज हैं, इंडस की ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं कितनी कौन कौन सी हैं। झेलम हो गया, चेनाब हो गया, रवि, ब्यास, सतलुज, ये इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं। तो इनसे याद रखना बिकॉज ये इंडस रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, हिमालय से। सो इस चीज़ को याद रखें, हिमालय से ओरिजिनेट होती हैं। So this section of plain is dominated by the doabs. Doabs का मतलब ये है कि कोई एक जो कोई लैंड का हिस्सा, तो इसकी जो ये लैंड है यहाँ से भी रिवर कोई जाए, यहाँ से भी रिवर जाए। सो जो इन दोनों के रिवर के बीच में जो हिस्सा होता है, जो लैंड मास होता है, उसको ही डोब, डोब्स बोलते हैं, दोआब्स बोलते हैं। तो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद गंगा, गंगा प्लेन एक्सटेंड बिटवीन, जो गंगा वाला प्लेन है वो कहाँ से इनका एक्सटेंड है, घाघरा रे-, घाघरा रिवर से लेकर तीस्ता रिवर तक के बीच में जो एरिया आता है वो गंगा प्लेन होता है। It spread over the state of, उसमें नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया के स्पे-, स्टेट में आता है, लाइक हरियाणा हो गया, दिल्ली, यूपी, बिहार, कुछ पार्ट झारखंड का हो गया, वेस्ट बंगाल का हो गया, और कुछ ईस्ट वाला हो गया, असम में लाई करता है ब्रह्मपुत्र प्लेन वाला। तो यहाँ, यहाँ तक ये गंगा वाला प्लेन एग्जिस्ट करता है। सो इस चीज़ को याद रखना, इन सभी स्टेट में होके प्लस असम वाले एरिया में थोड़ा बहुत लाइक करता है बिकॉज वहाँ पर ब्रह्मपुत्र मिक्स होने लगती हैं। देन इसके बाद northern plains are gently describe as a flat land, मतलब उसको फ्लैट लैंड की तरह, बिकॉज जब भी वो प्लेन है इस वजह से फ्लैट लैंड है, वहाँ पर माउंटेन ज़्यादा नहीं है, कुछ ऊबड़ खाबड़ वाला ज़्यादा है, no variation and its relief, कोई भी वेरिएशन नहीं है। और, और ये इस बात सत्य भी नहीं है कि वहाँ पर कुछ भी वेरिएशन, बिकॉज कुछ प्लेन्स वहाँ पर है कि कुछ रिलीफ भी वहाँ पर मिलेंगे, थोड़ा बहुत ऊबड़ खाबड़ मिलेगा, लेकिन मोस्टली वहाँ पर एकदम प्लेन है। सो, इसके बाद according to the variation in relief the northern plain, so इसमें बोला है कि northern plains can be divided into four region, उसको फोर रीजन में पहले बांटा गया। लाइक जो रिवर्स है उसमें जो पहला वाला हो गया कि जो आठ से सोलह किलोमीटर वाला जो विड्थ है, the rivers after the descending from the mountain deposit, जो रिवर से आ रही है, माउंटेन से आ रही है, तो वहाँ और जो रिवर्स है वो अपने साथ कुछ और चीज़ भी चीज़ें लाएँ, तो उस वाले एरिया को ही भावा रीजन बोला है। बिकॉज जो आठ सौ किलोमीटर एरिया वो उसमें लाई करता है, जो बेल्ट है उस, उस बेल्ट वाले एरिया को ही भावा रीजन बोला गया। तो बिकॉज जो, जो शिवालिक वाले एरिया में आती है, तो इस चीज़ को याद रखना कि the rivers after descending from the mountains deposit pebbles in a narrow belt और अबाउट आठ सौ सोलह kilometre in width lying parallel to the slopes of the Shivalik range. So Shivalik range से लेके बीच में जो आठ सौ सोलह किलोमीटर, आठ सौ सोलह किलोमीटर वाले जो एरिया है वो वाली जो पूरी बेल्ट को ही भाबर बेल्ट बोलते हैं। So all the streams disappear in the Bhabar belt. So जितनी भी स्ट्रीम है वो भाबर बेल्ट में डिसअपियर हो जाती है और बाद में ये आगे जाके मिलती है तराई रीजन। और तराई रीजन वाला कौन सा, थोड़ा बहुत मुझको वहाँ पर रिवर थोड़ी रीमर्ज होने लगती हैं और वहाँ पर कुछ वेट और कुछ स्वैम्पी वाला एरिया, मासी एरिया होने लगता है। उसी मार्सी एरिया और स्वैम्पी एरिया को ही तराई रीजन बोला गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद दिस वाज, उसमें बोला कि this was a thicket forest region और फुल वाइल्ड लाइफ। वहाँ पर काफ़ी सारी वाइल्ड लाइफ होती है और थिकी फॉरेस्ट बिकॉज यहाँ पर जब रिवर री इमर्ज होने लगते हैं थोड़ा कीचड़ टाइप वाला एरिया बनता है, इसी चीज़ को उसको तराई रीजन बोला गया। सो इसके अलावा the forest has been clear to create agriculture land and to settle the migrants from the Pakistan after. ये बाद में बताया गया कुछ थोड़ी है कि कुछ माइग्रेंट माइग्रेंट्स वहाँ पर बसने लगे। देन इसके बाद the largest part of the northern plain is form of the older alluvium. तो उसमें बोला है कि जो नॉर्दर्न प्लेन, जो बोला है कि नॉर्दर्न प्लेन का जो लार्जेस्ट पार्ट है वो इस एलोवियल ओल्डर एलुवियम पर ही फॉर्म हुआ है and it lie above the foot plains of the river, और रिवर का जो फ्लड प्लेन्स है वहाँ पर ये लाइज करता है। And the presence in the terrace like a feature, ये इसके फीचर है। और दिस पार्ट ऑल्सो भांगर रीजन, और इस पार्ट को क्या बोलते हैं, Bhangar region. So the soil in this region contain a calcite deposit and locally known as kankar. मतलब इसमें काफ़ी सारे कैल्साइट डिपॉजिट होते हैं और इसको लोकली क्या नाम दिया गया है, कंकर रीजन दिया गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then the newer the newer younger deposit of the full plain are called khada. और जो जिसका जो नया जो बार बार रिवर लाती रहती है उसको खादा रीजन बोला है, और ये हर साल इसको रिन्यू करते रहे almost every year. And so are they, इसी वजह से वो काफ़ी फर्टाइल होती है। दस ये सब चीज़ें इंटेंसिव एग्रीकल्चर के काफ़ी यूजफुल होती है। देन इसके बाद आ जाता है पेनिनसुलर प्लेटो, मतलब हिमालय हो गए, हिमालय के बाद नॉर्दर्न प्लेन हो गए, नॉर्दर्न प्लेन्स के बाद जो एरिया आता है उसको पेनिनसुलर प्लेटो बोला गया है। So the peninsular plateau is table and composed of old crystalline igneous metamorphic rock. मतलब बोला गया कि वहाँ पर कुछ क्रिस्टलाइन रॉक होते हैं, इग्निशियस हो गया, मेटामॉर्फिक रॉक, ये सब चीज़ें वहाँ पर पाई जाती हैं। मतलब इस तरह की रॉक्स वहाँ पर होती हैं, देखने को मिलेंगी। Then it was form due to the breaking and drifting of the Gondwana land. और ये सब चीज़ें, ये जो लैंड है वहाँ पर गोंडवाना लैंड, वो है गोंडवाना लैंड है ना, वहाँ का ड्रिफ्टिंग और ब्रेकिंग की वजह से ये सब वहाँ सब वो वाला एरिया बना हुआ है। And thus making it the part of the oldest land mass. उसी चीज़ की वजह से उस पार्ट को ओल्डेस्ट लैंड मास बोला जाता है सबसे। और, और इंडिया सबसे वन ऑफ द यंगेस्ट किसको बोला जाएगा, हिमालय को। तो ये सो ये दो डिफरेंस हैं इन दोनों के बीच में। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then the the plateaus है broad and shallow valleys and rounded hills. और वहाँ पर कुछ, वहाँ पर सेम हिमालय की तरह ब्रॉड भी है वैलीज हैं और राउंडेड हिल्स भी हैं देखने को मिले। बट वहाँ पर इतना हिमालय की तरह वहाँ पर ठंडा नहीं है, इतना आइस नहीं पड़ती, आइस नहीं है, बर्फबारी नहीं होगी। सो ये दो एक डिफरेंस है। देन इसके बाद the plateau consist of two broad division. So वहाँ पर प्लेट्यू में दो ब्रॉड डिवीजन मिलेंगे, लाइक सेंट्रल हाईलैंड हो गया, देन उसके बाद में सेंट्रल हाईलैंड के साउथ में जब जाओगे तो वहाँ पर उस एरिया को बोल रहे हैं डेक्कन प्लेटू। तो ये दो मेन डिवीजन हो गए। तो the part of peninsular plateau lying to the north of the Narmada river covering है। सो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में जो पार्ट है उसी को वो एकदम मेजर एरिया है मालवा प्लेटो का, जिसको बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड। सो नर्मदा रिवर के नॉर्थ में वाला एरिया को बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड। सो इसको आप याद रखना।
देन इसके अलावा जो विंध्य रेंज है जो कि सतपुड़ा रेंज के साउथ में और अरावली हिल्स के नॉर्थ वेस्ट में है, वो सब विंध्य रेंज हो गया। देन द फर्दर वेस्टवर्ड, अब उसके जब वेस्ट में एक्सटेंशन जाओगे, वेस्ट में जो gradually merge with the sandy, so वो एकदम राजस्थान में वेट जो फर्दर द वेस्टवर्ड एक्शन में जाओगे तो एकदम सैंडी होता है, वहाँ पर राजस्थान, राजस्थान का रॉक ही डेजर्ट आने लगता है। सो ये बताया गया है। Then the flow of the river draining this region namely the Chambal and Saint Betwa Ken, ये इसमें बताया कि उस रीजन में मोस्टली ये रिवर हैं जो साउथ वेस्ट और से लेके नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ ईस्ट तक हैं, दस इंडिकेटेड स्लोप, और ये स्लोप को इंडिकेट करती हैं। Then central highland are wider in the west, इसमें बोला है कि जो सेंट्रल हाईलैंड है, हाईलैंड है वो वेस्ट में वाइडर है बट जो ईस्ट में थोड़ा नैरो है। तो वेस्ट में आप जाओगे तो वो काफ़ी चौड़ा है बट ईस्ट में थोड़ा कम है, तो ये इसमें बताया। देन द ईस्टवर्ड एक्सटेंशन में आप जाओगे वो प्लेटो लोकली, तो ईस्ट में उसका लोकल नाम है, इसको बुंदेलखंड बोला गया है या बघेलखंड बोला गया है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। सो, आप यहाँ जाओगे तो वेस्ट में तो काफ़ी चौड़ा मिलेगा लेकिन ईस्ट में काफ़ी कम मिलेगा। यहाँ पर नर्मदा वेदर के बताएगा तो यहाँ पर विंध्या रेंज हो गया, सतपुड़ा रेंज हो गया, मावदा हो गया, सोनपुर हो गया, देन मालका रेंज यहाँ पर मिलेंगी। सो इसी को यहाँ पर ही अरावली वाला हो गया, तो यहाँ पर इंडिया डेजर्ट हो गया, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद Chota Nagpur plateau. So Chota Nagpur plateau marks the further eastward extent. So उसका जो ईस्टवर्ड में जाएंगे तो वो छोटा नागपुर प्लेटो मिलेगा, ईस्ट में जाएंगे तो उसका एक फर्दर एक्सटेंशन है, ईस्टवर्ड एक्सटेंशन है। और उसमें काफ़ी मेनली रिवर में लाइक दामोदर रिवर हो गया, तो वहाँ पर ये ड्रेन होती है दामोदर रिवर। देन जो डेक्कन प्लेटो है, it is a triangle land mass है जो कि लाई करता है south of the river of Narmada. So Narmada के जो साउथ में है ये लैंड मास ट्रायंगल के शेप में है, वहाँ पर ये लाई करता है। देन इसके बाद Satpura range flank its broad base in the north. Satpura range है वो इसके नॉर्थ में, it the north while the Mahadev, Mahadev है, महादेव रिवर है, मतलब सॉरी महादेव रिवर नहीं, महादेव रेंज है। एंड जो कैमूर हिल्स है जो मेका रेंज है देन फॉर्म ईस्टर्न एक्सटेंशन, और वो इसकी ईस्टर्न एक्सटेंशन में। सो छोटा नागपुर के। देन बाद में जो डेक्कन प्लेटो है वो हाइयर है इन द वेस्ट में। सो इसकी सिचुएशन है कि ये वेस्ट में हाइयर है एंड स्लोप है जो जेंटली है वो ईस्टवर्ड डायरेक्ट ईस्टवर्ड में। सो इसमें ये दे रखा है, इसमें काफ़ी सारे मेजर पॉइंट है, तो इस चीज़ को आप याद रख लेना। देन इसके बाद जो extension of the plateau is also जो also visible in the north east में। सो इसका जो एक्सटेंशन है जब आप और ज़्यादा ईस्ट में जाओगे तो वो नॉर्थ ईस्ट में भी देखने को मिलेगा, जिसको लोकली मेघालय बोला गया है या करबी एंगलोंग प्लेटो बोला गया है। Also it's call north कैचर हिल्स, तो ये बोला है कि इसमें ना अब इंडिया के अब नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो वहाँ भी इसे ये देखने को मिलेगा। ऑल्सो इसके बाद बोला गया कि it is separated by a fault from the Chota Nagpur plateau, तो उसको जो डिवाइड करता है वो छोटा नागपुर प्लेटो डिवाइड करता है। सो थ्री प्रोमिनेंट हिल्स हैं वहाँ पर पाई जाती हैं, लाइक वो लाइक क्या, सॉरी कट कर देना, स्टार्ट। सो वहाँ पे थ्री तीन प्रोमिनेंट हिल्स रेंज वहाँ पर पाई जाती है जो वेस्ट से ईस्ट में डायरेक्शन दे रहे हैं कि गारो, खासी, जैंतिया, जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो वेस्ट से लेके ईस्ट में इनकी डायरेक्शन दे रखी है, गारो, खासी, गारो, खासी, जैंतिया। तो इन चीज़ को आप याद रखना एकदम उसमें क्रम में। देन इसके बाद वेस्टर्न घाट्स आते हैं, then eastern Ghats mark the western eastern edge of the Deccan plateau. So Deccan plateau का जो एज है तो वेस्ट में वेस्टर्न घाट होगा, ईस्ट में ईस्टर्न घाट में उसका वेस्टर्न उनका एज बनाता है, जो कि बनाता है डेक्कन प्लेटो का। सो इस चीज़ को अब याद रखना। सो अब आ जाते हैं वेस्टर्न घाट्स के बारे में। हम्म, तो वेस्टर्न घाट जो कि वेस्टर्न घाट वेस्टर्न कोस्ट पर लाई करता है इसको, और उसके वेस्टर्न कोस्ट के वेस्टर्न कोस्ट के पैरेलल ये चलता है। सो जैसे कि ये इंडिया का हो गया तो ये वेस्टर्न कोस्ट है तो इसी के पैरेलल ही ये वेस्टर्न घाट चलेगा। सो दे आर कंटिन्यूस है, ये कंटिन्यूस है मतलब बीच में कोई भी ब्रेक नहीं है। और जब इसको पास करना होगा तो वहाँ पर कुछ पास ऐसे दे रखे हैं या घाट दे रखे हैं, लाइक थाल हो गया, भोर या पाल घाट्स हो गया, तो यहाँ से होता है। ये फिजिकल मैप में देख रखेंगे। So the Western Ghat are the higher than the Eastern Ghat. अगर कंपेयर किया गया, अगर कंपेयर किया जाए ईस्टर्न घाट का और वेस्टर्न घाट का, तो वेस्टर्न घाट की हाइट जो है काफ़ी ज़्यादा वो मिलेगी। देन इसके बाद जो एवरेज इसका एलिवेशन निकाला जाए तो एवरेज एलिवेशन इसका निकलेगा नौ सौ, नौ सौ मीटर से लेके सोलह सौ मीटर तक, मीटर तक इसका एवरेज एलिवेशन लिखा है। बीच में छब्बीस सौ या सात में भी नहीं लेगा, लेकिन इसका एवरेज निकाला है तो इतना मिलेगा। और इसके अगर ईस्टर्न से घाट से कंपेयर किया जाए तो ईस्टर्न घाट का कितना हुआ छः सौ मीटर का, तो ईस्टर्न घाट वाला की हाइट कम है, तो इससे पता चलता है। Then Eastern Ghats stretch from the Mahadev Mahanadi valley. जो ईस्टर्न घाट है वो कहाँ से कहाँ तक स्ट्रेच है, महानदी रिवर वैली है, महानदी वैली, महानदी वैली से लेके नीलगिरी, नीलगिरी है जो साउथ तक, वहाँ तक ईस्टर्न घाट स्ट्रेच्ड है। Then Eastern Ghat are discontinue, eastern उसमें बोला कि ईस्टर्न घाट है वो डिसकंटिन्यू, मतलब वेस्टर्न घाट रेगुलर है बट ईस्टर्न घाट है वो डिसकंटिन्यू, बीच बीच में उसमें ब्रेक आएगा। देन इरेगुलर है, डिसेक्टेड, डाइसेक्टेड बाय रिवर्स, मतलब काफ़ी सारे रिवर्स में वो बीच में ब्रेक करती हैं इस चीज़ का, और वहाँ की जो रिवर है वो बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं, ये इसमें बताया गया है। देन इसके बाद Western Ghats cause orography rain by facing the rain bearing, मतलब मतलब वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रेन होती हैं। Most wind to rise along the western slope, और काफ़ी सारे जो रेन है या विंड है वो वेस्टर्न स्लोप के अकॉर्डिंग चलती रहती हैं, मतलब उनके पैरेलल चलती रहती हैं। और इसके अलावा Western Ghats are known by, मतलब उसके वेस्टर्न घाट है उसके कुछ लोकल नाम भी है, उसको एक नाम इसका हो गया सादरी, उसको सादरी भी बोला जाता है।
सो, ये उसका एक नाम और भी उसके लोकल नाम हो गया। और वेस्टर्न घाट में कुछ हाईएस्ट पीक्स भी हैं, जिनमें से एक है अनाईमुड़ी हो गया, जिसकी हाइट है छब्बीस सौ पचानवे मीटर। देन इसके बाद डोडा बेटा, उसकी हाइट है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। देन महेंद्रगिरी हिल हो गए, ये ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची पीक है। सो इस चीज़ को याद रखना, महेंद्रगिरी ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची पीक है। देन सेवरॉय हिल्स है या जो जावदी हिल्स है वो ईस्टर्न घाट के साउथ ईस्ट में है, मतलब साउथ के ईस्ट में ईस्टर्न घाट पे। तो ये Shevaroy hills and Javadi hills, so इनकी लोकेशन आप याद रखना, डायरेक्टली एग्जाम में पूछी जाती है या मैच द फॉलोइंग में पूछे जाते हैं, ये कहाँ पर किस हिल्स में या किस स्टेट में है। देन इसके बाद one of the distinct feature of peninsula plateau, उसका डिस्टिंक्ट फीचर है कि ब्लैक सॉइल वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसको वजह से उसको also known as Deccan trap. So this is of the well, और ये सब चीज़ किसकी वजह से, वॉल्केनिक ओरिजिन की वजह से, बिकॉज वहाँ पे पहले काफ़ी सारे वॉल्केनिक थे, ज्वालामुखी थे, हैंस उनकी जो रॉक थी इसी वजह से इग्निशियस रॉक जिसको काफ़ी बोला जाता है वहाँ पर देखने को मिलेगी। और इसमें बोला कि actually these rocks have denuded over time are responsible for the deformation of black soil. और जो टाइम के टाइम के साथ साथ काफ़ी टाइम के बाद ये इसमें ब्लैक सॉइल का इनकी वजह से ब्लैक सॉइल फॉर्मेशन उनका ब्लैक सॉइल का फॉर्मेशन होने लगा, ये इसका रीज़न देखा है। देन इसके बाद Aravalli hills lie in the western and north western margin. So so बोला है कि अरावली हिल्स है वो वेस्टर्न और north western margin of pen, मतलब जो पेनिनसुला है उसका वेस्टर्न पार्ट में अरावली हिल्स आपको देखने को मिलेंगी। Then these are the highly eroded hills and are founded as the broken hills. इसमें बोला है कि highly eroded, highly highly eroded इस वजह से बिकॉज अरावली हिल्स की जो एज है इंडिया में सबसे ज़्यादा है, मतलब सबसे पुरानी हिल्स इसको बोला जाएगा अरावली, इसी इसी वजह से हाईली इरोडेड है। और बीच बीच में देखने मतलब बीच में टूटी फूटी ब्रोकन हिल्स भी इसमें देखने को मिलेगी। और इसमें बताइए इसकी लोकेशन है जो कहाँ तक कहाँ तक फैली हुई है, ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक इसकी लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। और डायरेक्शन देखा जाएगा तो साउथ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन इसकी होगी। सो, इसके बाद आ जाता है Indian desert. So Indian desert देखते हैं। इंडियन डेजर्ट है Aravalli hills, Aravalli western margin हो गया अरावली हिल्स का, और वहाँ पर ये इंडियन डेजर्ट देखने को मिलेगा। और जो वहाँ पर सैंडी प्लेन्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी बिकॉज और इंडियन डेजर्ट में एक ये कि वहाँ पर रेनफॉल काफ़ी मतलब बारिश वो काफ़ी कम होती है, काफ़ी कम होती है, इसी चीज़ की वजह से वहाँ पर डेजर्ट है। मतलब पूरे साल में अगर देखा जाए तो एक सौ पचास एम एम वहाँ तक और पचास एम एम या उससे नीचे ही वहाँ पर बारिश होती है। सो इसके बाद वहाँ का क्लाइमेट काफ़ी एरिड क्लाइमेट है, लो वेजिटेशन है बिकॉज वहाँ पर कल्टीवेशन इतनी ज़्यादा नहीं होती बिकॉज वहाँ सॉइल भी इतनी रिच नहीं है। Then stream appear during the rainy season, और जहाँ पर जो रिवर्स हैं या जो इसकी जो रिवर्स की जो स्ट्रीम है वो सिर्फ रेनी सीजन में देखने को मिलती हैं, बाद में वो डिसअपीयर होने लगती हैं। वहाँ की सबसे फेमस रिवर होगी लूनी रिवर, वो जो बाद में only large river in the region. So वहाँ पे जो उस रीजन में सबसे बड़ी रिवर लूनी रिवर है। सो अब इस चीज़ को आप याद सॉरी इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसमें ये एक मेन फीचर्स है इंडियन डेजर्ट में बार्चन्स, मतलब डून्स इनको बोला जाता है। सो जैसे जैसे यहाँ विंड जब चलती है, जैसे इस डायरेक्शन में इस इमेज में पता चला कि विंड इस डायरेक्शन में चलती है तो ये अपने साथ अपने साथ अपने रेत को भी ले जाती है। तो इस रेत को ले जाने की वजह से वहाँ पे ये क्रिसेंट फेम में ये डून्स बनने स्टार्ट होते हैं। तो उनसे सो ये एक डून्स का एक फॉर्म में फॉर्म है, इसको बार्चन्स डून बोला गया है। तो इसमें इसको इस में ये बताया गया कि ऐसे ड्यून्स है, ऐसे इनको बार्चन्स ड्यून्स बोला गया है। ये जैसलमेर में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, अगर आप जैसलमेर चाहोगे तो ये चीज़ को नोटिस करना। देन इसके बाद इंडिया का कोस्टल प्लेन। सो इंडिया का कोस्टल प्लेन को देखते हैं। इंडिया का कोस्टल प्लेन तो ये है कि पेनिनसुलर प्लेटो का प्लेटो का जो स्ट्रेच है, नैरो जो साउथ की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर जो पेनिनसुलर तो जो स्ट्रेच आएगा वो कोस्टल प्लेन में आएगा। तो stretch of narrow coastal plain है, चाहे अरेबियन सी वाला हो गया जो वेस्ट में साइड में आ जाता है, और बे ऑफ बंगाल वाला हो गया जो ईस्ट साइड में आ जाता है। सो वेस्टर्न कोस्ट वाला sandwich between the Western Ghat. So western coast में सैंडविच बीच में वेस्टर्न घाट हो जाता है, Arabian Sea and narrower than plain. ये पहले ही बता रहे कि वेस्टर्न कोस्ट वाला प्लेन थोड़ा नैरो है। देन इसके बाद northern part of the coast is called Konkan, मतलब इसमें उसको डिवाइड कर गया है कि जो वेस्टर्न घाट में जो नदर्न प्लेन है उसको कोंकण बोला गया है। देन उसके बाद जो कर्नाटका वाला प्लेन आ जाता है उसका उसको डिवाइड किया है, उसका नाम क्या है, कन्नड़ प्लेन बोला गया है। उसमें मालाबार, बाद में इसको जो साउथ साउथ स्टेज है जो बिल्कुल साउथ हुआ है उसको बोला गया मालाबार कोस्ट। इस पिक्स में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा मैं क्या बोल रहा था। सो, जो वेस्टर्न घाट वाला ये एरिया चल रहा है तो इसको ही डिवाइड किया गया है अलग अलग नामों से, लोकल नाम है। सो, जो गुजरात वाला एरिया है उसको बोला गया है कथियावाड़ प्लेन, और जो महाराष्ट्र वाला एरिया है उसको कोंकण प्लेन बोला गया है, और जो कर्नाटका वाला एरिया है उसको कन्नड़ प्लेन्स बोला गया है, और जो केरला वाला एरिया है उसको मालाबार रीजन बोला गया है। ऐसे ही ईस्टर्न कोस्ट को भी डिवाइड किया गया। सो ये वाला एरिया है उसको सिरकारी बोला रीजन बोला गया, और जो ये वाला एरिया है उसको सॉरी उसको को, कोरोमंडल कोस्ट बोला गया होगा। सो ऐसे ही इसमें ईस्टर्न कोस्ट को भी इसमें बांटा गया है। सो नॉर्थ सिरकार एरिया जो नॉर्थ ईस्ट का जो नॉर्थ वाला ईस्टर्न घाट का जो नॉर्थ वाला एरिया है तो उसको नॉर्थ सिरकार बोला गया है, और जो ईस्टर्न घाट का साउथ वाला पार्ट था उसको कोरोमंडल कोस्ट बोला गया है। जैसा मैंने बताया southern part Coromandel coast, northern part north Circar region, जैसे मैं पिक्स में बताया था। ऐसा ही इधर और जो नॉर्थ और ईस्टर्न घाट की जो कुछ रिवर हैं काफ़ी बड़ी, लाइक महानदी रिवर हो गई, गोदावरी रिवर होगी, कृष्णा होगी, कावेरी होगी, ये उसी डेल्टा से वहाँ पर फॉर्म होती है और वो डेल्टा बनाती है। फिर बाद में ये रिवर अरेबियन सी में सॉरी बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाते हैं। देन इसके बाद वहाँ पर एक लेक भी है, चिल लेक चिली का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये काफ़ी फेमस है इस रीजन में, ये चीज़ आप इसको याद रखना। सो, एक और बार दोबारा बताते हैं।
गुजरात वाला एरिया कथियावाड़ रीजन हो गया, महाराष्ट्र वाला हो गया कोंकण रीजन हो गया, कर्नाटक वाला रीजन हो गया कन्नड़ वाला, कन्नड़ प्लेन। देन केरला वाला रीजन हो गया कौन सा हो गया मालाबार। देन साउथ वाला पार्ट, ईस्टर्न घाट का साउथ वाला part sorry Coromandel. Then north वाला पार्ट ईस्टर्न घाट का नॉर्थ सिरकार रीजन। सो इसे इसको आप याद रखना, काफ़ी इजी है, आप बार बार करोगे तो भी हो जाएगा। देन इसके बाद आइलैंड, इंडिया के वन ऑफ द लास्ट, मतलब last not the least island topography, India में आइलैंड भी पाए जाते हैं। सो, पहला हो गया लक्षद्वीप आइलैंड, जो इंडिया के ईस्ट सॉरी इंडिया के वेस्ट में पाया जाता है, अरेबियन सी में। सो, ये आइलैंड का लक्षद्वीप आइलैंड जो ग्रुप है वो कहाँ पर करता है, मालाबार कोस्ट ऑफ केरला, मतलब केरला के मालाबार कोस्ट पर ये लाइज करता है। This group island is composed of small coral island, और वहाँ कुछ कोरल आइलैंड भी है। सो इन कोरल आइलैंड को मिलाकर ही ये आइलैंड ग्रुप बनता है, जिसको नाम दिया गया है लक्षद्वीप आइलैंड। सो इससे पहले इसका कुछ अलग नाम था, देख लो, इससे पहले इसका नाम था लक्षद्वीप, देन इसका बाद मिनाकॉय एंड अमरद्वीप, ये टोटल इसका नाम था। बाद में 1973 में इसका नाम चेंज करके लक्षद्वीप कर गया। और also it cover small area, इसमें काफ़ी कम एरिया कवर करता है, लाइक 32 स्क्वायर किलोमीटर का ये इसका एरिया है। सो इस चीज़ को याद रखना, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। देन इसके बाद Kavaratti island is the administrative headquarter. So मतलब कावारती आइलैंड है, ये इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर है। देन यहाँ पर लार्ज नंबर ऑफ काफ़ी सारी डाइवर्सिटी है फ्लोरा और फौना की। और जो पित्ती आइलैंड है विच इज़ अनहेबिटेड है, वहाँ पर एक बर्ड सेंचुरी है, मतलब वहाँ पर लोग नहीं रहते बट वहाँ पर एक बर्ड सेंचुरी है, कहाँ पर है पित्ती आइलैंड, जो कि लक्षद्वीप आइलैंड पर है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक में थोड़ा और क्लियर पता चल जाएगा। सो ये लक्षद्वीप वाला एरिया दे रखा है और लक्षद्वीप एरिया में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सो लक्षद्वीप का जो कोरल आइलैंड है, सो लक्षद्वीप आइलैंड और प्लस मिनिकॉय आइलैंड है, उनको बीच, उनके बीच में एक चीज़ डिवाइड करती है, 9 डिग्री चैनल आता है। सो ये 9 डिग्री चैनल इन दोनों को बीच, दोनों को बीच से डिवाइड करता है। देन मिनिकॉय आइलैंड और जो मालदीव्स कंट्री है उन दोनों को कौन सा चैनल डिवाइड करता है, 8 डिग्री चैनल। सो मतलब ये लैटिट्यूड्स दिए गए हैं। सो लैटिट्यूड्स इन दोनों आइलैंड को डिवाइड करता है। सो ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। देन ये दे रखा है map Andaman and Nicobar island का, सेम ऐसा ही है। सो ये लिटिल अंडमान निकोबार और जो निकोबार है उनको डिवाइड करता है 10 डिग्री चैनल। और डेंकन पेस, इसमें साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में डेंकन पेस पास पास होता है। Then Indira point Nicobar island पर है। देन बेरल आइलैंड जो कि इंडिया का ओनली एक्टिव वॉल्केनो, वो कहाँ पर है, जो डोरमेंट वॉल्केनो है वो मिडिल अंडमान निकोबार पर पाया जाता है, जो अंडमान निकोबार के पूरे आइलैंड पर जाता है, मेनली वो मिडिल अंडमान पर ही वो मिलेगा देखने को। सो इस चीज़ को आप पूरा याद रखना, ये फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं।
देन इसके बाद ये बोला गया है the elongated chain of island blockade in Bay of Bengal, मतलब ये पूरा लक्षद्वीप अंडमान और निकोबार आइलैंड के बारे में बोला है कि ये साइज में बाकी वो, वो लक्षद्वीप से काफ़ी बड़ा है। They are bigger in size and more numerous island scatter. Lakshadweep उसमें काफ़ी बड़ा है और आइलैंड भी काफ़ी ज़्यादा है। Then the entire group of island is divided into two broad category. So पूरे के पूरे आइलैंड को दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। पहला हो गया अंडमान जो कि नॉर्थ में है, दूसरा हो गया निकोबार जो कि साउथ में है। सो ये अब फैक्ट्स है, इसको याद रखना। देन इसके बाद these islands group are great of strategic importance of country, मतलब स्ट्रेटेजिक मतलब डिफेंस के पर्सपेक्टिव में काफ़ी इंपॉर्टेंट लोकेशन है इंडिया के लिए अंडमान एंड निकोबार की। There is a great diversity of flora also, यहाँ पर फ्लोरा फोना की काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है, same as Lakshadweep. Then there is island is like close, और ये आइलैंड इक्वेटर के काफ़ी करीब है। देन एक्सपीरियंस इक्वेटोरियल क्लाइमेट, और यहाँ पर इक्वेटोरियल क्लाइमेट को एक्सपीरियंस किया जाता है। सो अगर आप जाओगे वहाँ पर थिक फॉरेस्ट भी मिलेगा और इक्वेटोरियल क्लाइमेट भी देखने को मिलेगा, और ये लोकेशन इक्वेटर के इक्वेटर के काफ़ी पास में है। देन इसके बाद detail account of different physiography units and highlands and the unique feature of each region. It would however be clear that each region complete, मतलब ये बस में बताया गया कि अपने अपने रीजन की अलग अलग जो फिजियोग्राफी है उसकी इंपॉर्टेंस अलग अलग है। सो इन टोटल को सभी को मिला के उनके अलग अलग रीजन हो जाता है। सो जो इन सब टोटल इन सब रीजन को टोटल मिला के जो मिक्स करोगे तो वो एक कंट्री को जो होता है और ज़्यादा रिच करवाता है रिसोर्सेज में, और जो नेचुरल रिसोर्स है उनकी चीज़ की वजह से और ज़्यादा रिच हो जाती है वो country. So makes the country richer in the natural resources सभी को मिला के। देन इसके अलावा जो माउंटेन्स हो गया are the major source of water, like जैसा वो एग्जांपल देगा कि माउंटेन हो गया वो वाटर का काफ़ी बड़ा सोर्स हो जाता है, फॉरेस्ट और वेल्थ भी हो जाता है। देन नदर प्लेन्स में जो है वो ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। सो ये बताया गया कि अलग अलग रीजन के अलग अलग इंपॉर्टेंस हैं। Then they provide a base of early civilization हो गया, देन प्लेटू हो गया, पोस्टिवरस हो गया मिनरल्स का। तो इसमें एग्जांपल देखें अलग अलग रीजन के अलग अलग इंपॉर्टेंस दे गए। सो इसी सो इसी चीज़ को बोला गया कि वो कंट्री के लिए काफ़ी रिचर और नेचुरल नेचुरल रिसोर्स का बन जाता है, एकदम सोर्स बन जाता है। इसमें आपको प्रॉफिट बताया गया है बाकी अलग अलग रीजन का। सो और उसमें और इसमें जो बाकी अदर रीजन का तो उसमें कोस्टल रीजन का बताया गया कोस्टल रीजन हो गया, वो आइलैंड ग्रुप हो गया, वो फिशिंग सेक्टर के लिए या जो पोर्ट एक्टिविटी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। सो उसमें कोस्टल रीजन हो गया, पोर्ट मतलब उसमें फिशिंग सेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा होगा, प्लस पोर्ट की जो एक्टिविटी हो गया, वहाँ जहाज़ वगैरह हो गए, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी और ज़्यादा इंक्रीज होगी। सो इसमें बताया गया है। तो अलग अलग रीजन की अलग अलग इंपॉर्टेंस इसमें बताई गई है। So thus the diverse physical feature of the land have immense future possibilities of development. So जो जितना डाइवर्स जितना भी डाइवर्स फिजिकल फीचर होंगी उतनी फ्यूचर में पॉसिबिलिटी डेवलपमेंट की और ज़्यादा होंगी। सो इसमें ये बताया। सो आज के लेक्चर में बस अब इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।